केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा आज सोमवार को वर्ष 2021 से 22 का आम बजट पेश किया गया। यह उनका तीसरा बजट था। यह बजट कई मायनों में ऐतिहासिक भी रहा। बता दें कि कोरोना महामारी के चलते सरकार ने इस बार बजट कागज पर ना छापने का फैसला किया था। सोमवार को संसद में मोदी कार्यकाल का 9वां बजट पेश किया गया। बजट के दिन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स 2314.84 अंकों यानी 5% की बढ़त के साथ 48,600.61 पर बंद हुआ है। बाजार की तेजी में बैंकिंग शेयर सबसे आगे रहे। सरकार ने गोल्ड और सिल्वर के इंपोर्ट पर 2.5% एग्री इंफ्रांसेंस लगाने की बात कही है। बता दें कि सरकार सिक्योरिटीज मार्केट कोड लेकर आएगी। इसमें SEBI act, government securities act और डिपॉजिटरीज एक्ट को शामिल किया जाएगा। सेबी सोने का भी रेगुलेटर होगा। यहां यह भी बता दें कि 4 साल में सरकार ने मोबाइल फोन से जुड़े प्रोडक्ट पर औसतन 10% तक इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई है। इससे प्रोडक्शन 3 गुना बढ़ा है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कुछ ऑटो पार्ट्स पर 7.5% इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाकर 15% कर दी है। इससे गाड़ियां महंगी होंगी। सोलर इन्वर्टर महंगा होगा क्योंकि इस पर इंपोर्ट ड्यूटी 15% बढ़ाई गई है। मोबाइल फोन के चार्जर और हेडफोन पर इंपोर्ट ड्यूटी 2.5% बढ़ाई है। इससे ये चीजें भी महंगी होंगी। सोने चांदी पर इंपोर्ट ड्यूटी 7.5% कम की गई है। इससे ज्वेलरी सस्ती होगी। स्टील प्रोडक्ट पर इंपोर्ट ड्यूटी 7.5% कम कर दी गई है। तांबे पर इंपोर्ट ड्यूटी 2.5% घटाई गई है। चुनिंदा लेदर को कस्टम ड्यूटी से हटा दिया गया है। इससे लेदर के प्रोडक्ट सस्ते होंगे। मोबाइल चार्जर, हेडफोन और महंगे होंगे क्योंकि सरकार ने विदेश से आने वाले मोबाइल और उससे जुड़े उपकरणों पर इंपोर्ट ड्यूटी 2.5% तक बढ़ा दी है। पिछले 4 साल में सरकार ने इन प्रोडक्ट्स पर औसतन करीब 10% तक इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई है। वहीं सरकार ने पेट्रोल पर 2.5 रुपए और डीजल पर 4 रुपए एग्री सेस लगाने का प्रस्ताव रखा है। ये 2 फरवरी से लागू हो जाएगा। हालांकि वित्त मंत्री ने भरोसा दिलाया है कि इसका बोझ आम आदमी पर नहीं आने दिया जाएगा। इसके लिए बेसिक एक्साइज ड्यूटी और स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी घटा दी गई है। इस बजट को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कई लोग सोच रहे थे कि हम आम आदमी पर टैक्स का बोझ डालेंगे, लेकिन ट्रांसपेरेंट बजट पर फोकस किया गया है। वहीं वित्त मंत्री ने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर पर बड़ा खर्च और हेल्थ केयर सेक्टर पर जोर देना इस बजट की दो अहम बातें रही हैं।
वहीं जब सीतारमण ने बंगाल के टैगोर और तमिलनाडु के तिरुवल्लुवर की कविताएँ पढ़ी तो इस दौरान माथे पर हाथ रखे हुए राहुल नजर आए। वित्त मंत्री ने कहा कि आजादी की पचहत्तरवीं सालगिरह पर हम पचहत्तर साल और उससे ज्यादा उम्र के सीनियर सिटीजन्स को राहत देना चाहते हैं। उन्हें अब आईटी रिटर्न फाइल भरने की जरूरत नहीं होगी। अभी टैक्स रीअसेसमेंट केस छह साल तक खोला जा सकता है। वहीं गंभीर मामलों में दस साल तक भी केस खोले जा सकते थे। अब इसे घटाकर तीन साल कर दिया गया है। गंभीर मामलों में जब एक साल में पचास लाख से भी ज्यादा की इनकम छिपाने की बात होगी, तभी दस साल तक केस खोले जा सकेंगे। प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर ही इसकी मंजूरी देंगे। पचासी हजार करोड़ रुपए के टैक्स डिस्प्यूट हाल ही में खत्म हुए हैं। छोटे टैक्स पेयर्स के लिए डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कमेटी बनाई जाएगी। पचास लाख तक की इनकम और दस लाख तक की विवादित इनकम वाले लोग इस कमेटी के पास जा सकेंगे। यह कमेटी फेसलेस होगी। नेशनल फेसलेस एपिलेट ट्रिब्यूनल भी बनेगा। सरकारी बैंकों में बीस हजार करोड़ का निवेश किया जाएगा। इस बार के बजट में ट्रेन से सफर करने वालों के लिए कुछ खास नहीं था। एक भी नई ट्रेन चलाने की घोषणा नहीं की गई। रेलवे कर्मचारियों को लेकर भी वित्त मंत्री कुछ नहीं बोली। हाँ, मेट्रो ट्रेन के विस्तार पर फोकस जरूर रहा। यात्रियों को अच्छा अनुभव देने के लिए बजट में विस्टा डोम कोच शुरू करने की घोषणा की गई। बताते चले कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने डायरेक्ट टैक्स देने वालों को आम बजट 2021 में कोई राहत नहीं दी है। सरकार ने शराब, काबुली चना, मटर, मसूर की दाल समेत कई उत्पादों पर कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर सेस लगाने की भी घोषणा की है। वित्त मंत्री ने इस साल कस्टम्स में 400 से ज्यादा छूटों की समीक्षा करने का प्रस्ताव दिया है। वित्त मंत्री ने अप्रत्यक्ष करों में बदलाव की घोषणा जरूर की है। कई तरह के कच्चे माल पर कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई है। कुछ स्टील उत्पादों पर ड्यूटी हटा दी गई है। इसके अलावा कॉपर स्क्रैप पर ड्यूटी को पांच प्रतिशत से घटाकर दो पॉइंट पांच प्रतिशत कर दिया गया है। मोबाइल्स के कुछ पार्ट्स पर अब दो पॉइंट पांच प्रतिशत ड्यूटी चुकानी होगी। Cotton, silk, plastic, leather, electronics items, auto parts, solar products, mobile charger, imported कपड़े, रत्न, बल्ब, फ्रिज, एसी व शराब महंगी हुई है। वहीं नायलॉन के कपड़े, लोहा, स्टील, कॉपर आइटम्स, सोना, चांदी व प्लेटिनम सस्ता हुआ है। बजट 2021 में वित्त मंत्री ने ऐलान किया कि कुछ सामानों पर एग्रीकल्चर इंफ्रा डेवलपमेंट सेस लगाया जाएगा, जिसका लाभ किसानों को दिया जाएगा। लोन के 1.5 लाख रुपए तक की राशि पर ब्याज पर छूट की स्कीम एक साल बढ़ा दी गई है। सोना और चांदी पर 2.5 प्रतिशत, सेब पर 35 प्रतिशत, विशेषीकृत उर्वरकों पर 5 प्रतिशत, कोयला, लिग्नाइट, पेटकोक पर 1.5 प्रतिशत कृषि बुनियादी उपकर लगाया गया। कच्चे पाम तेल पर 17.5 प्रतिशत, कच्चे सोयाबीन तेल, सूरजमुखी तेल पर 20 प्रतिशत कृषि अवसंरचना उपकरण लगाने का प्रस्ताव दिया गया है। शराब पर 100 प्रतिशत कृषि बुनियादी ढांचा उपकर लगाया गया। नया कृषि अवसंरचना विकास उपकर 2 फरवरी 2021 से लागू होगा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.